प्रश्न तेईस, सात पूर्णांक तीन बटा चार मीटर लंबे एक तार को एक पूर्णांक पंद्रह बटा सोलह मीटर लंबे खंडों में बांट दिया गया, तार के खंडों की संख्या ज्ञात करें। तो लिखेंगे तार के तार के खंडों तार के खंडों की संख्या बराबर, तार के खंडों की संख्या बराबर क्या हो जाएगा, सात पूर्णांक तीन बटा चार भागा एक पूर्णांक पंद्रह बटा सोलह। तो तार जो है सात पूर्णांक तीन बटा चार मीटर लंबा है और उस तार को एक पूर्णांक पंद्रह बटा सोलह मीटर लंबे खंडों में बांट दिया गया है। तार कितना मीटर लंबा है, सात पूर्णांक तीन बटा चार मीटर, और उस तार को एक पूर्णांक पंद्रह बटा सोलह मीटर लंबे खंडों में बांट दिया गया है। तो तार के खंडों की संख्या बराबर क्या हो जाएगा, सात पूर्णांक तीन बटा चार भागा एक पूर्णांक पंद्रह बटा सोलह। तो पहले हम पूर्णांक तोड़ लेते हैं। सच्चों का अट्ठाईस, अट्ठाईस और तीन को जोड़ेंगे उनतीस तीस इकतीस, यानी इकतीस बटा चार भागा, तो इकतीस बटा चार भागा, अब इसका पूर्णांक तोड़ लेंगे, सोलह गुना एक सोलह, सोलह और पंद्रह कितना होगा इकतीस, यानी इकतीस बटा सोलह। तो सोलह गुना एक सोलह, सोलह और पंद्रह को जोड़ेंगे तो छः पाँच ग्यारह, एक एक दो एक तीन, यानी इकतीस बटा सोलह हो जाएगा पूर्णांक तोड़ने पे। तो इकतीस बटा चार भागा कितना आ गया, इकतीस बटा सोलह, तो इकतीस बटा चार, तो भाग का चिन्ह को गुना का, भाग का चिन्ह हटा करके गुना का चिन्ह देंगे तो हो जाएगा सोलह बटा इकतीस, इकतीस बटा सोलह कितना हो जाएगा, सोलह बटा इकतीस, इकतीस से इकतीस कट गया, चार से चार चौक सोलह, यानी इसका उत्तर आ गया चार। कितना आ गया, चार। तो तार के खंडों की संख्या कितना है, चार है। इसका उत्तर आ चुका है। तो तार के खंडों की संख्या कितना आ गया, चार। तो इसमें क्या करना है, सात पूर्णांक तीन बटा चार को एक पूर्णांक पंद्रह बटा सोलह से भाग दे देना है, तो इसका उत्तर आ जाएगा। प्रश्न चौबीस, पाँच पूर्णांक दो बटा तीन मीटर कपड़े का मूल्य अट्ठाईस पूर्णांक एक बटा तीन रुपया है। तीन मीटर कपड़े का मूल्य ज्ञात करें। तो प्रश्न चौबीस में क्या दिया हुआ है? पाँच पूर्णांक दो बटा तीन मीटर कपड़े का मूल्य, पाँच पूर्णांक दो बटा तीन मीटर कपड़े का मूल्य बराबर अट्ठाईस पूर्णांक एक बटा तीन रुपया। पाँच पूर्णांक दो बटा तीन मीटर कपड़े का मूल्य बराबर कितना दिया हुआ है? अट्ठाईस पूर्णांक एक बटा तीन रुपया। ठीक है, ये दिया हुआ है हमें। पाँच पूर्णांक दो बटा तीन मीटर कपड़े का मूल्य दिया हुआ है अट्ठाईस पूर्णांक एक बटा तीन रुपया। तो पहले हम एक मीटर कपड़े का मूल्य ज्ञात कर लेंगे। तो लिखेंगे एक मीटर कपड़े का मूल्य, एक मीटर कपड़े का मूल्य बराबर क्या हो जाएगा? तो अट्ठाईस पूर्णांक एक बटा तीन भागा अट्ठाईस पूर्णांक एक बटा तीन भागा पाँच पूर्णांक दो बटा तीन रुपया। तो पहले हम एक मीटर कपड़े का मूल्य ज्ञात कर लेंगे। तो पाँच पूर्णांक दो बटा तीन मीटर कपड़े का मूल्य है अट्ठाईस पूर्णांक एक बटा तीन रुपया। तो एक मीटर कपड़े का मूल्य बराबर कितना हो जाएगा? अट्ठाईस पूर्णांक एक बटा तीन को पाँच पूर्णांक दो बटा तीन से भाग दे देंगे। अट्ठाईस पूर्णांक एक बटा तीन को पाँच पूर्णांक दो बटा तीन से भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा? अब अट्ठाईस तिया चौरासी, अट्ठाईस तिया क्या होता है? चौरासी, चौरासी एक पचासी, यानी पचासी बटा तीन भागा, तो पूर्णांक हम तोड़ ले रहे हैं यहाँ पे। तो अट्ठाईस तिया चौरासी एक पचासी, पचासी बटा तीन भागा पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह और दो सत्रह, सत्रह बटा तीन। तो पूर्णांक तोड़ लेंगे तो पचासी बटा तीन भागा सत्रह बटा तीन रुपया हो जाएगा, बराबर कितना हो गया? अब यहाँ पे हो जाएगा पचासी बटा तीन गुना तीन बटा सत्रह रुपया। तो भाग का चिन्ह हटा के गुना का चिन्ह देंगे तो सत्रह बटा तीन क्या हो जाएगा? तीन बटा सत्रह, तीन से तीन कट गया, सत्रह पचे पचासी, यानी कितना आ गया? पाँच रुपया, पाँच रुपया। तो एक मीटर कपड़े का मूल्य कितना आ गया? पाँच रुपया।
एक मीटर कपड़े का मूल्य ज्ञात हो चुका है पाँच रुपया। तो क्या किए हैं, बस अट्ठाईस पूर्णांक एक बटा तीन को पाँच पूर्णांक दो बटा तीन से भाग दे दिए हैं, तो कितना आ गया है पाँच रुपया। अब कह रहा है तीन मीटर कपड़े का मूल्य ज्ञात करें, तो लिखेंगे अतः तीन मीटर कपड़े का मूल्य, तीन मीटर कपड़े का मूल्य बराबर तो एक मीटर का पाँच रुपया। देखिए एक मीटर कपड़े का मूल्य ज्ञात हो चुका है हमें, कितना आया पाँच रुपया। एक, एक मीटर कपड़े का मूल्य कितना आ गया पाँच रुपया। तो तीन मीटर कपड़े का मूल्य तीन गुना पाँच रुपया, तो तीन गुना पाँच कितना हो गया पंद्रह रुपया। एक मीटर का पाँच रुपया, तो तीन मीटर का तीन गुना पाँच यानी पंद्रह रुपया। तो तीन मीटर कपड़े का मूल्य कितना आ गया पंद्रह रुपया। तीन मीटर कपड़े का मूल्य कितना आ गया पंद्रह रुपया। तो इसका उत्तर आ चुका है पंद्रह रुपया। तो पहले क्या करना है, अट्ठाईस पूर्णांक एक बटा तीन को पाँच पूर्णांक दो बटा तीन से भाग दे करके फिर उसमें तीन गुना कर देना है, क्योंकि तीन मीटर कपड़े का मूल्य पूछ रहा है।